दोस्तों, इस वीडियो में हम सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स यानी कि CISF में फायर कांस्टेबल के लिए आई न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं। आगे आप इस वीडियो में जानेंगे कि टोटल कितने नंबर्स ऑफ सीट्स के लिए ऑनलाइन वैकेंसी आई है, आप कैसे इस पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई करने की जो डेट है वो कब से है, कब तक आप इस पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, आगे इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इस तरह की सारी चीज़ें आगे आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। यहाँ मैं अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स के लिए ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है इसे मैंने पूरी पढ़ी है और कुछ कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट कर कर रखी है जो आपको जाननी जरूरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने शुरू से लेकर एंड तक इस नोटिफिकेशन को अपने से पढ़ी है। तो आगे इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप सारी चीज़ों के बारे में आसानी से जान पाएंगे। और वीडियो एंड तक देखने के बाद अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर सही कर दीजिएगा। तो चलिए, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर एक लिंक मिलेगी, जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने में CISF कांस्टेबल फायर के लिए जो ये ऑनलाइन नोटिफिकेशन रिलीज की गई है उसकी लिंक मिलेगी। उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने में इस तरह की ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगी। ये जो नोटिफिकेशन आई है उसे मैंने यहाँ पर ओपन किया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डेट ऑफ सबमिशन यानी कि कब से ऑनलाइन स्टार्ट हो रही है, तो इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस से इस पर ऑनलाइन स्टार्ट हो रही है। आप इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस से ऑनलाइन कर सकते हैं और आपकी जो क्लोजिंग डेट रखी गई है वो तीस नौ दो हज़ार चौबीस तक आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सिर्फ मेल कैंडिडेट यानी कि मेल इंडियन सिटीजन ही अप्लाई कर सकता है, वुमेन्स कैंडिडेट के लिए ये फॉर्म नहीं है। और आपकी जो ये पोस्ट होने वाली है वो टेम्पोररी बेसिस पर होने वाली है और इसे बाद में परमानेंट भी कर दिया जाएगा। Then आपको जो सैलरी मिलेगी वो पे लेवल थ्री के बेसिस पे मिलेगी, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक आपको देखने को मिलेगी। और सारी अलाउंस जो कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ से देखने को मिलती है वो सारी भी इस पर इंक्लूड रहेगी। फिर आपको यहाँ पर स्क्रॉल कर कर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस होने वाली है उसमें सबसे पहले पीईटी होगी यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगी, फिर पीएसटी होगी, फिर डीवी होगी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, फिर आपकी जो एग्जाम होगी वो ओएमआर बेस्ड या फिर कंप्यूटर बेस्ड होने वाली है जो कि सीबीटी होगी। वो दोनों में किसी एक मोड पर आपकी एग्जामिनेशन कंडक्ट की जाएगी। और एग्जामिनेशन में आप अगर शॉर्टलिस्टेड होते हैं तो आपको यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए फिर बुलाई जाएगी। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं कि आप इसके लिए सिर्फ ऑनलाइन मोड पर एप्लीकेशन कर पाएंगे। Then आपकी जो रिटर्न एग्जामिनेशन होगी वो ओएमआर या कंप्यूटर बेस्ड आपकी एग्जामिनेशन होने वाली है और आपकी जो लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश या हिंदी दोनों लैंग्वेज में आप इस एग्जामिनेशन को दे पाएंगे। अब यहाँ पर दी गई कि जो भी candidate PTE, PST, DB and written examination को देने के बाद शॉर्टलिस्टेड होंगे उसे एरिया वाइज और कैटेगरी वाइज शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और फिर उसे मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। और मेडिकल एग्जामिनेशन में जो भी कैंडिडेट अपेयर होंगे वो नंबर ऑफ वैकेंसी के टू टाइम्स होंगे, यानी कि जो भी नंबर ऑफ वैकेंसी आई है उससे टू टाइम्स कैंडिडेट को यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाई जाएगी। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी वाइज मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। आपकी जो एडमिट कार्ड इशू की जाएगी वो ऑनलाइन मोड पर यहाँ पर इशू की जाएगी। आप CISF के offical Website जो कि लिंक यहाँ पर दी गई है इस पर जाकर आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे। फिर यहाँ पर नीचे आनी है। अब, अब यहाँ पर वैकेंसी की डिटेल्स दी गई है। सबसे पहले आपको स्टेट और यूटी दिखाई देगी, फिर एरिया दिखाई देगी, फिर कैटेगरी वाइज यहाँ पर कितनी कितनी सीटें हैं वो दिखाई देगी। आप एक बार इसे अच्छे से यहाँ पर देख लेंगे। नीचे यहाँ पर टोटल आपको दिखाई देगी ग्यारह सौ तीस पोस्ट के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टोटल नंबर ऑफ सीट्स भी दिखाई देगी, किस कैटेगरी में कितनी सीट है और टोटल सीट्स यहाँ पर आपको दिखाई देगी। अब यहाँ पर टेन परसेंट जो वैकेंसी है वो रिजर्व रहेगी एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए। फिर आपको यहाँ पर बोली गई कि आपकी जो डोमिसाइल और परमानेंट रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट यानी कि पीआरसी है वो आपको यहाँ पर ओरिजिनल सबमिट करनी होगी। रिजर्वेशन के लिए जो जो भी कैटेगरी आती है यानी कि S C, S T, O B C, E W S category से आते हैं तो आपको यहाँ पर रिजर्वेशन भी देखने को मिलेगी। Then आपको यहाँ पर बोली गई कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए। तो अगर आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आप अगर ट्वेल्थ पास है तो आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पर आपकी ट्वेल्थ जो है वो साइंस सब्जेक्ट से होनी चाहिए और आपकी जो मार्कशीट है वो क्लोजिंग डेट से पहले आपके पास होनी चाहिए, तो आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से तेईस साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन कर सकते हैं। और ये जो आपकी एज काउंट की जाएगी वो तीस नौ दो हज़ार चौबीस से काउंट की जाएगी। फिर आपको स्क्रॉल करनी है, then आपको यहाँ पर कैटेगरी दिखाई दे रही है और उसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिलती है। आप अगर ओबीसी कैंडिडेट से हैं तो आपको यहाँ पर तीन साल की एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगी, यानी कि यहाँ पर जो ये एज लिमिट है अठारह से तेईस साल, इसमें तेईस में से तीन और आप प्लस कर दीजिए, यानी कि अठारह से छब्बीस साल ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए पाँच साल की एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगी, तो तेईस से अट्ठाईस साल के लिए वो अप्लाई कर सकता है। उसी तरह से आप यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए तीन साल की एज रिलैक्सेशन है। उसी तरह से सारी चीज़ें आप यहाँ पर देखेंगे। फिर यहाँ पर आपको बताई गई कि आप जो ऑनलाइन एप्लीकेशन करते समय अपने डेट ऑफ बर्थ और नाम को जो आप फिल करेंगे वो आपकी मैट्रिकुलेशन या फिर सेकेंडरी एग्जामिनेशन के सर्टिफिकेट पर जो है उसी को आप यहाँ पर इंटर करेंगे। और अगर आपने अपनी एसेशनल क्वालिफिकेशन अगर एक्वायर्ड नहीं की है क्लोजिंग डेट से पहले तो आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं, यानी कि आप एलिजिबल नहीं होंगे। मैंने आपको ये ऊपर ही बता दी थी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो इशू होनी चाहिए सेम स्टेट या फिर यूटी से। यहाँ पर दोनों सेम स्टेट या यूटी से इशू होनी चाहिए। अगर आपकी किसी एक सर्टिफिकेट कोई अदर स्टेट से और दूसरी सर्टिफिकेट किसी और स्टेट से इशू है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे, यानी कि आपकी जो ये सर्टिफिकेट है उसे कंसीडर नहीं की जाएगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं how to apply, यानी कि आपको अप्लाई कैसे करनी है। तो सबसे पहले आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करनी होगी। वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी फॉर्म को फिल करनी होगी। अब ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी फोटोग्राफ्स को अपलोड करनी होगी। फोटोग्राफ्स के ऊपर जो है डेट और आपकी नाम मेंशन होनी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लियरली यहाँ पर बताई गई कि आपकी फोटोग्राफ्स पर जो डेट है वो मेंशन होनी चाहिए और आपकी फोटोग्राफ्स की जो साइज है वो 20 केबी से 50 केबी के अंदर पर होनी चाहिए। अब सेकेंड स्टेप्स पर आपको अपनी सिग्नेचर को अपलोड करनी होगी। सिग्नेचर की जो साइज होगी वो 10 केबी से 20 केबी के अंदर पर होनी चाहिए। फिर यहाँ पर आपको सेकेंड स्टेप में अपनी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करनी होगी। अब जब यहाँ पर आप स्क्रॉल कर कर आएंगे तो एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर है। एप्लीकेशन फ़ी आपको हंड्रेड रुपीज़ लगने वाली है। और अगर आप एस सी, एस टी या फिर एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से आते हैं तो आपको एक भी रुपये की फ़ी यहाँ पर पे नहीं करनी होगी। एप्लीकेशन की करेक्शन विंडो है वो दस दस दो हज़ार चौबीस से लेकर बारह दस दो हज़ार चौबीस तक ओपन रहेगी। आपने अगर फॉर्म फिल करते समय कोई भी डिटेल्स को गलत फिल कर दिया था तो उसे आप यहाँ पर दस दस दो हज़ार चौबीस से बारह दस दो हज़ार चौबीस तक करेक्ट कर सकते हैं। करेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर चार्जेस देनी होगी जो कि दो सौ रुपये की चार्जेस लगेगी। आप कोई भी अपने डिटेल्स को अगर आप करेक्ट करेंगे तो उसके लिए आपको यहाँ पर दो सौ रुपये की चार्ज देनी होगी। फिर आप यहाँ पर नीचे आएंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको बताएंगे कि आप एडमिट कार्ड के साथ कैरी करेंगे दो passport size colour photo, photo ID proof और डेट ऑफ बर्थ जिसमें मेंशन होनी चाहिए, यानी कि आप उसके लिए आधार कार्ड को भी अपने पास रखेंगे। फिर यहाँ पर अगर कोई एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है तो उसे discharge book issue by the ministry of defence के तरफ से जो मिली होगी उसे कैरी करनी होगी। फिर यहाँ पर स्क्रॉल करनी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर अगर है तो आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन कर सकते हैं और चेस्ट जो है वो 80 से 85 सेंटीमीटर के अंदर अगर है तो आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ कुछ स्टेट्स वालों को रिलैक्सेशन भी दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अगर इन सब स्टेट्स में से आते हैं तो आपके लिए हाइट जो है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रखी गई है और चेस्ट जो है वो 78 से 83 सेंटीमीटर के बीच में रखी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। देन अब यहाँ पर आपको आपकी जो एग्जामिनेशन के बारे में बताई गई कि आप पीटी, पीएसटी, डीबी को जब क्वालिफाई करेंगे तो आपको रिटर्न एग्जाम के लिए बुलाई जाएगी, जो कि ओएमआर या फिर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाली है। इसमें आपको 100 क्वेश्चंस पूछी जाएगी 100 मार्क्स की। सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपसे 25 क्वेश्चन पूछी जाएगी, 25 नंबर की। जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस की 25 क्वेश्चन होगी, 25 नंबर की।
एलिमेंट्री मैथमेटिक्स 25 क्वेश्चन होगी 25 नंबर की। हिंदी या फिर इंग्लिश जो भी आप अपने एग्जाम के टाइप को सेलेक्ट करेंगे उससे 25 क्वेश्चन रहेगी 25 नंबर की और टोटल 120 मिनट्स की आपकी ड्यूरेशन रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी जो ये एग्जामिनेशन होगी वो ऑब्जेक्टिव टाइप की होगी और मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन रहेगी। Then आप यहाँ पर देखेंगे कि इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आपकी पेपर रहने वाली है और यहाँ पर आपकी इस एग्जामिनेशन में निगेटिव मार्क नहीं रहने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नो निगेटिव मार्किंग है, यानी कि आपकी इस एग्जामिनेशन में निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। फिर आपको स्क्रॉल करनी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके जो क्वेश्चंस की लेवल होगी जो भी आपके रिटन एग्जामिनेशन में पूछी जाएगी वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड्स के क्वेश्चन होगी, यानी कि ट्वेल्थ क्लास के स्टैंडर्ड्स की क्वेश्चन जो कि साइंस के सब्जेक्ट्स की होगी उस स्टैंडर्ड्स की क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछी जाएगी। Then आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, फिर यहाँ पर बोली गई कि आपकी जो रिटर्न एग्जामिनेशन होगी उससे पहले आपकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन की जाएगी। Then इस पीडीएफ में सबसे लास्ट में है कि आपकी जो फाइनल रिजल्ट पब्लिश की जाएगी वो CISF के वेबसाइट पर पब्लिश की जाएगी। वेबसाइट की लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगी, आप इस पर जाकर अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों कि इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद आपकी जो भी जर्नल डाउट्स होगी वो सारी क्लियर हो गई होगी। और अगर आपको अभी भी कोई डाउट्स रह गई हो तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स पर मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर सही कर दूंगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर भी रख सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसे ही जॉब रिलेटेड वीडियोज़ को इस चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ।